हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GAUR CLASSES पर। GAUR CLASSES यानी मैथ्स भी एंड मस्ती भी। आप लोगों के board Exam आ रहे हैं और हमारा जो एक मात्र लक्ष्य है, हमारा जो मुख्य लक्ष्य है, लक्ष्य है कि आपके board Exam की प्रिपरेशन ऐसी करा देनी है, ऐसी करा देनी है ताकि कोई भी क्वेश्चन हो, किसी तरह का क्वेश्चन हो, आप एग्जाम में करें कि अरे ये क्वेश्चन तो हमने किया हुआ है। ठीक है, उसी श्रृंखला में हम ये जो सीरीज है वो स्टार्ट कर रहे हैं, PYQ सीरीज, जिसमें लास्ट ईयर के जितने भी पेपर हुए हैं, अभी तक दो बार पेपर हुए हैं, 2022 में, 2023 में, हालांकि 22 में दो बार पेपर हुए, टर्म 1 और टर्म 2। तो टोटल मिलाकर आप कह सकते हो कि 3 एनुअल एग्जाम हुए हैं, उसके अलावा 2 कंपार्टमेंट एग्जाम भी हुए हैं। तो जितने भी एग्जाम अभी तक हुए हैं उन सब में जो भी क्वेश्चन आए चैप्टर वाइज, वो सीरीज में हम यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन करा रहे हैं ताकि आप ये समझ सके कि जो board Exam के क्वेश्चन हैं वो किस लेवल कर आते, किस लेवल के आते हैं और आपको अपनी तैयारियाँ जो हैं वो किस तरीके से करनी चाहिए। और ये सीरीज हमारी आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें जो भी आप ही की तरह applied mathematics के board Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो आगे हम बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ने, बढ़ने से पहले एक चीज़ और बता दूं कि आप अपनी board Exam की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके लिए GAUR CLASSES ने Question Bank और Sample Paper दोनों आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर रखे हैं GAUR CLASSES की ऐप के ऊपर, जो जाकर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसके थ्रू वहां से आप परचेज कर सकते हैं। Hard copy, सॉफ्ट कॉपी, जैसे आप कंफर्टेबल हो वैसे आप उसको परचेज कर सकते हैं और अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे ढंग से कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर सबसे जो पहला क्वेश्चन है Matrices का, Matrices और डिटर्मिनेंट, ये दो चैप्टर मिलाकर आपके 11 मार्क्स के चैप्टर हैं। 11 के हैं, 10 के हैं, 10 या 11 देख लेते हैं एक बार कितने के हैं, 10 के हैं। Matrices और डिटर्मिनेंट दोनों मिलाकर 10 मार्क्स के चैप्टर हैं। तो ये 10 के 10 मार्क्स आप बड़े आराम से ले सकते हो, बड़े आराम से ले सकते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा मुश्किल चैप्टर्स ये नहीं है। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है उसमें कहता है कि एक मैट्रिक्स आपको दे रखी है टू बाई टू, इसका ऑर्डर दिया हुआ है और ए आई जे दिया हुआ है आई प्लस जे। ए आई जे क्या दिया हुआ है, ए आई जे दिया हुआ है आई प्लस जे। तो आपको मैट्रिक्स बतानी है। तो आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर आई और जे की जगह बारी बारी से आपको वैल्यूज पुट करनी है। तो यहाँ पर आई की और जे की जगह हमने रख दिया पहले 1 1, तो यहाँ पर भी हम रख देंगे 1 प्लस 1, 2 आ गया ये वाला एलिमेंट। तो फिर ए वन टू निकालेंगे तो आ जाएगा 1 प्लस 2 यानी आ गया 3, और फिर हम निकालेंगे ए टू वन तो आ जाएगा 2 प्लस 1 यानी ये भी 3 आएगा। और अगर आप ए टू टू निकालेंगे तो आ जाएगा 2 प्लस 2 यानी 4। तो Matrices क्या बनेगी, 2 3 3 4। देखो 2 3 3 4, आंसर आ गया आपका बी। उसके बाद यहां पर कहता है कि एक मैट्रिक्स है, इसमें आपको ए स्क्वायर की वैल्यू ए के बराबर दी हुई है और आपको ये वाली वैल्यू फाइंड करनी है। तो कह रहा है I plus A, I plus A का स्क्वायर माइनस थ्री ए, इसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो यहां पर आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लगा सकते हैं। तो ए का स्क्वायर हुआ प्लस बी का स्क्वायर हो गया plus two A B minus three A. I का स्क्वायर करेंगे, आई को कितनी बार भी मल्टीप्लाई करें वो तो आई ही रहता है, ए स्क्वायर की वैल्यू हमें दे रखी है इसने ए के बराबर, आई को ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए ही होता है, तो यहाँ पर देखो ये थ्री ए बन गया, ये माइनस थ्री ए, मतलब ये तो हो गया कैंसिल, आंसर बन गया आई, तो हमारा ऑप्शन बन गया इसमें ए। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है ए हमें ये दिया हुआ है, बी हमें ये दिया हुआ है और ए बी का जो मल्टीप्लिकेशन है वो identity matrix of, identity matrix of order three के बराबर है, देन एक्स प्लस वाई, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू क्या होगी। तो पहले हम ए बी निकालते हैं। यहाँ से ए बी आपको दिया हुआ है किसके बराबर, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के बराबर। तो ए बी की वैल्यू निकालेंगे हम, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इस रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, देखो वन इंटू वन, वन हो गया, उसके बाद यहाँ से जीरो आएगा, यहाँ से भी जीरो आएगा, तो ये पहला एलिमेंट आएगा हमारा वन। फिर हमने इस रो को इससे मल्टीप्लाई करना है, तो देखो यहाँ से माइनस टू, इधर से प्लस टू, इधर से जीरो, तो बनेगा आपका जीरो। इधर से आ गया वाई, इधर से आ गया जीरो, इधर से आ गया एक्स, तो यहाँ पर बनेगा एक्स प्लस वाई। ठीक है, अब यहाँ पर आइडेंटिटी मैट्रिक्स में पहले लिख ले रहा हूँ, क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चंस को ना एमसीक्यू के अप्रोच से अगर आप करोगे तो थोड़ा जल्दी आपका आंसर आएगा। तो अब अगर यहाँ से आपसे x प्लस वाई की वैल्यू इसने पूछी है, अगर मैं आगे इसको सॉल्व ना कर कर मैं सीधा ये करूं कि भाई x प्लस वाई की वैल्यू मैं यहाँ से निकालूं, क्योंकि दो मैट्रिक्स आपस में इक्वल हैं, तो x प्लस वाई जीरो के बराबर आ गया, आंसर मेरा बन गया जीरो। ठीक है, तो आगे आपको करने की जरूरत ही नहीं है। अगर आगे हमें करना पड़ता है तो नॉर्मली जैसे आगे मल्टीप्लाई करते हैं वैसे आगे मल्टीप्लाई करेंगे, उससे आपको x प्लस वाई की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन देखो कि ये क्वेश्चन वैसे अगर देखें तो काफ़ी लंबा चौड़ा क्वेश्चन है ये। यहाँ पर ये कह रहा है कि भाई A I plus B A plus two A square, इसकी वैल्यू बतानी है। तो A I plus B A plus two A square, इसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो ए को मैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये हो गया जी। बी को ए से मल्टीप्लाई करना है तो one zero one zero zero one A B two, फिर यहाँ पर है ए स्क्वायर। ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पर अगर आप इनको मल्टीप्लाई करते हो तो ये तो आ गया आपके पास ऐसे, इधर से आ जाएगा ये B zero B zero zero B A B B square और ये आ गया टू बी प्लस इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो वन को इससे करेंगे वन आ जाएगा, इधर से जीरो करेंगे इधर से ए आ जाएगा, तो वन प्लस ए, इधर से जीरो ये भी जीरो, इधर से आ गया ये बी, फिर यहाँ से वन जीरो, फिर ये टू, वन प्लस टू हो गया थ्री, इधर से करेंगे जीरो, इधर से जीरो, इधर से आ गया ए, इधर से करेंगे जीरो, ये भी जीरो, इधर से आया बी, इधर से जीरो, ये भी जीरो, वन को टू से करेंगे ये आ गया टू। इधर देखो ए प्लस जीरो प्लस में टू ए, तो बन जाएगा थ्री ए। इधर से जीरो, ये भी जीरो, ये आएगा टू बी। इधर करेंगे ए बी और फोर। अगर हम इन सबको आपस में ऐड कर दें तो कहीं पर देखो माइनस तो कहीं पर साइन है ही नहीं, यानी सब कुछ ऐड ही होना है। तो ऐड होने पर ना तो ये मैट्रिक्स बनती, ना ये मैट्रिक्स बनती, ना ये मैट्रिक्स बनती। तो इसका मतलब है कि इसका जो आंसर है वो है नन ऑफ these. ठीक है, अगर ये सब्जेक्टिव में आएगा तो हम पूरा उसको सॉल्व कर देंगे, भाई इन सबको आपस में प्लस कर देंगे, प्लस करके देख लेंगे क्या बनेगा। लेकिन एमसीक्यू में तो हमें पता लग रहा है ना ये वाली वैल्यू तीनों में से तो कोई बनने का चांस ही नहीं है। तो इसका मतलब हमारा आंसर आ गया नन ऑफ these. ये क्वेश्चन आपको करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये डिलीटेड क्वेश्चन है। और ये वाला क्वेश्चन हम करेंगे। यहाँ पर सीधा सीधा आपसे ए बी पूछ रहा है, यानी ए और बी को मल्टीप्लाई करना है। तो ए और बी को आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो यहाँ से one into minus five, minus five हो गया, जीरो माइनस टेन, जीरो हो गया, तो यानी पहला जो एलिमेंट है आया माइनस फाइव। अब माइनस फाइव इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें है, मतलब ये दो ऑप्शन तो आपके खत्म। ठीक है, उसके बाद देखो ये वाला एलिमेंट यहाँ भी टेन है, यहाँ भी टेन है, तो मैं सॉल्व नहीं करता, दोनों में बराबर ही आ रहा तो टेन ही आ रहा होगा। ठीक है, तो इस एलिमेंट को देखो ये भी जीरो आ रहा है, तो इसको भी मैं सॉल्व नहीं करता। तो ये वाला एलिमेंट है, ये आपको आंसर बताएगा। अब इस ये एलिमेंट कौन सा बनेगा, सेकंड रो सेकंड कॉलम, तो सेकंड रो को सेकंड कॉलम से मल्टीप्लाई कर लो। यहाँ पर देखो माइनस ट्वेंटी, ठीक है, माइनस ट्वेंटी और इधर से आएगा माइनस फाइव, तो ये बनेगा आपका माइनस ट्वेंटी फाइव। तो माइनस ट्वेंटी फाइव इसमें है, यानी ये हमारा आंसर है। ये वाला क्वेश्चन भी एमसीक्यू में है। तो यहाँ से देखो पहले आपको x और y की वैल्यू बतानी है, तो पहले आप x प्लस टू को इसके बराबर रखो, यहाँ से आपको x की वैल्यू मिल जाएगी। तो x की वैल्यू मिल गई आपको थ्री, तो x की वैल्यू थ्री इधर है, इधर नहीं है, इधर नहीं है, इधर नहीं है, मतलब ये भी ऑप्शन गया, ये भी ऑप्शन गया, ये भी ऑप्शन गया, ये आपका आंसर आ गया। आगे कुछ करने की जरूरत ही नहीं। यहाँ पर कहता है A and B are two matrices such that A B equals to A and B A equals to B, then B square. तो यहाँ पर बी स्क्वायर की आपको वैल्यू निकालनी है। तो बी स्क्वायर का मतलब हो गया कि इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ बी इंटू बी, ऐसे लिख सकते हैं। अब यहाँ पर जो बी की वैल्यू है, बी की वैल्यू आपके पास है बी ए, तो बी की जगह आपको बी ए पुट कर देना है, किसी में भी कर दो, इसमें कर दो या उसमें कर दो। तो बी की जगह आ गया ये बी ए।
अब इसको वापस से रीअरेंज करते हैं, तो ए बी, अब इन दोनों को इकट्ठा कर देते हैं ऐसे। अब ए बी की वैल्यू आपके पास है, ए बी की वैल्यू है ए, तो यहाँ पर आ जाएगा ए, ठीक। यहाँ पर बचा बी ए, अब बी ए की वैल्यू क्या थी, बी ए की वैल्यू थी बी, तो यानी बी स्क्वायर की जो वैल्यू है वो बी के बराबर आई है, यानी ऑप्शन बन गया इसमें आपका ए। यहाँ पर कहता है कि ए एक मैट्रिक्स है, सिमेट्रिक है, तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स में क्या होता है, इसका जो ट्रांसपोज होता है इसके बराबर ही होगा। तो अगर हम इसका ये ए आपके पास है, ठीक है, ये इसका ट्रांसपोज हो गया, तो ट्रांसपोज में आपको फाइव एक्स वाई ज़ीरो ऐसे कर देना है। अब सिमेट्रिक है तो ये दोनों आपस में इक्वल होने चाहिए, तो इसको जब आप कंपेयर करोगे यहाँ से कि x की जो वैल्यू है y के बराबर आ रही है, यहाँ से करोगे तो y की वैल्यू x के बराबर आ रही है, लेकिन वैल्यू क्या आ रही है नहीं निकाल सकते हम। इतना पता है कि x और y दोनों बराबर आ रहे हैं, तो हमारा आंसर बनेगा ये सी। यहाँ पर कहता है कि write the matrix this as a sum of symmetric and the skew symmetric matrix. ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसमें आपको ये जो ए आपको दिया हुआ है, ए आपको दिया है seven minus three minus three minus one one zero minus one zero one. तो सबसे पहला काम होगा इस तरह के क्वेश्चन में आपको ए ट्रांसपोज निकालना। तो इसका ट्रांसपोज करते हैं seven minus three minus three minus one one zero minus one zero one. उसके बाद हम ए प्लस ए डैश निकालेंगे, यानी इन दोनों का सम कर देंगे। अब इन दोनों का सम करेंगे तो सेवन और seven fourteen, minus three minus one minus four हो गया, माइनस थ्री माइनस वन ये भी माइनस फोर, इधर से ये भी minus four, one plus one two, zero plus zero, minus one minus three minus four zero, one plus one two, ये आ गया। जब भी हम ए को उसके ट्रांसपोज के साथ ऐड करते हैं तो हमेशा मैट्रिक्स जो आएगी वो सिमेट्रिक ही आएगी। तो यहाँ पर ये मैट्रिक्स सिमेट्रिक है, ठीक है, लेकिन हमें इसका हाफ भी करना होता है। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा ना कि इस मैट्रिक्स को आपको सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक के सम में एक्सप्रेस करना है, तो ये निकालने के बाद आप इसका हाफ करेंगे, उसको हम एक नाम दे देते हैं कि हमने मान ली मैट्रिक्स मैट्रिक्स पी, तो ये बना आपके पास ए प्लस ए डैश, ठीक है। तो ये जो मैट्रिक्स आई है इसका हाफ कर लो, तो यहाँ seven minus two minus two minus two one zero minus two zero one. अब इसका ट्रांसपोज निकाल के दिखाओ कि ये सेम आ रहा है या नहीं आ रहा। तो P का ट्रांसपोज हमने किया तो ये आ जाएगा seven minus two minus two minus two one zero minus two zero one. अब देखो दोनों में कुछ फ़र्क तो नहीं है, तो दोनों में कुछ फ़र्क नहीं है, मतलब P transpose करने पर ये P के बराबर आ गया, that means ये एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है।
तो हमारे पास एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स तो हमें मिल गई। अब एक स्क्यू सिमेट्रिक बनानी है, तो स्क्यू सिमेट्रिक के लिए हम क्या करते हैं, इसमें हम निकालते हैं ए माइनस ए डैश, दोनों को आपस में माइनस करो, सेवन माइनस सेवन जीरो हो जाएगा, माइनस थ्री और ये प्लस वन हो जाएगा, जब माइनस करोगे इसको तो ये प्लस वन हो गया, तो माइनस थ्री प्लस वन यानी माइनस टू, ये भी minus three plus one minus two, minus one plus three plus two हो जाएगा, वन माइनस वन जीरो, यहाँ पर तो दोनों में जीरो है, तो minus one plus three two zero और वन माइनस वन यहाँ भी जीरो। अब इसका भी आप हाफ करो, ये मैट्रिक्स हमेशा बनेगी स्क्यू सिमेट्रिक, इसका नाम दे दिया हमने Q, half of A minus A transpose. तो इसका हाफ करेंगे, देखो ऊपर आ जाएगा zero minus one minus one, इधर आ जाएगा वन जीरो जीरो, इधर आ गया वन जीरो जीरो। अब इसका आप ट्रांसपोज करके दिखाओ, इसका हमने ट्रांसपोज करेंगे तो पहली रो को लिख दिया हमने zero minus one minus one, फिर सेकंड रो को लिखा ऐसे, फिर थर्ड रो को लिखा ऐसे। तो यहाँ पर ये आपके पास क्यू था, ये आपके पास क्यू डैश आया, तो यहाँ पर देखोगे कि सबके साइन चेंज हो गए हैं, ठीक है, सबके साइन चेंज हो गए, मतलब ये माइनस क्यू के बराबर है, दैट मीन्स ये स्क्यू सिमेट्रिक है। अब ये स्क्यू सिमेट्रिक आ गई तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपके पास जब ए को, इसको पी को और क्यू को जब आप आपस, आपस में ऐड करोगे तो वो क्या होगा, एक सिमेट्रिक होगा और एक स्क्यू सिमेट्रिक होगा। तो पी और क्यू को हम करते हैं ऐड, तो पी की वैल्यू थी आई आपके पास ये seven minus two minus two minus two one zero minus two zero one, इसमें क्यू कर देते हैं हम ऐड, क्यू आ गया आपके पास ये zero minus one minus one one zero zero one zero zero. अब यहाँ पर हमने बस इतना ही इसको छोड़ देना है, ठीक है। जो हमारे पास ये ए था, ए क्या था हमारे पास ये, इस मैट्रिक्स को हमने एक सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक के सम में एक्सप्रेस कर दिया, बस इक्वल्स टू आप यहाँ पर दिखा दो ऐसे ए। चेक कर लो कि इसका सम करने पर ए के बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा, चेक कर लो। सेवन प्लस जीरो देखो सेवन आ गया, minus two minus one minus three आ गया, minus two minus one minus three आ गया, minus two plus one minus one आ गया, वन प्लस जीरो ये वन आ गया, zero minus two plus one आ गया माइनस वन, फिर यहाँ पर जीरो, फिर यहाँ पर वन। आंसर आपका यही बनना चाहिए, बस सम करके इसको एक्सप्रेस करके इस तरीके से छोड़ देंगे, ठीक है। और इसी क्वेश्चन के साथ ही जो मैट्रिसेस के क्वेश्चन थे previous Year questions, वो सारे के सारे हमने यहाँ पर खत्म कर लिए। आई होप आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए, साथ ही ये समझ में भी आ रहा है कि board Exam के अंदर किस लेवल के क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने चाहिए। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.